ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, आप लोगों का मैं अपने कार्यक्रम में स्वागत करता हूँ। आज हम आप लोगों को ऐसे रत्न के बारे में बताएंगे जो आपके शरीर के खून से संबंधित विकारों को दूर करता है। इसके अलावा जो आपके हिम्मत को भी बहुत बढ़ाता है। उस रत्न का नाम है मंगल। मंगल मीन्स मूंगा। मूंगा एक ऐसा रत्न है जो समुद्र के में पाया जाता है। ये एक प्रकार की लकड़ी से ही इसका निर्माण होता है। बाद में ये पॉलिश करके मूंगा यानी लाल रंग का, खूनी कलर का रूप आता है। मंगल के बारे में हम आपको ये बताते हैं, जिन लोगों की कुंडली में मंगल दोष है उनको तिकोना मूंगा धारण करने से उनका मंगल दोष निष्क्रिय हो जाता है। इसके अलावा जिस व्यक्ति के शरीर में खून की कमी है तो ऐसे लोगों को भी मूंगा धारण करने से खून में वृद्धि होती है। और अगर खून में किसी भी प्रकार का विकार है तो मूंगा धारण करने से बहुत फायदा होता है। मूंगा आप मंगलवार के दिन धारण कर सकते हैं। शुक्ल पक्ष का दिन हो, शुक्ल पक्ष का महीना होना चाहिए। हाँ, मंगल क्या है कि जन्म के कुंडली में मेष राशि और वृश्चिक राशि का स्वामी होता है। ये मकर राशि में उच्च का होता है, कर्क राशि में नीच का माना जाता है। अगर मंगल पापक ग्रहों से युक्त है या मंगल क्षीण है, कमजोर है, तो आप मूंगा धारण कीजिए। मूंगा धारण करने से ये निश्चित है कि आपके शरीर की तेज ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, साथ ही आपके चेहरे पे निखार आ जाएगा। दुश्मनों के बीच आप जाने से बिल्कुल नहीं डरेंगे और जो भी काम आप करेंगे उसमें सफलता आपको अवश्य मिलेगा। हाँ, यह है कि आपके जन्म कुंडली में मंगल पहनने का जब कोई ज्योतिष या ज्ञानी व्यक्ति बतावे तभी आप धारण कीजिए। लेकिन मूंगा, और एक बात का ये ध्यान रखिए कि मूंगा कभी भी किसी दूसरे का दिया हुआ भूल कर भी मत पहनिए, क्योंकि जो व्यक्ति मूंगा पहनता है तो उसको शरीर के जो ब्लड संबंधी बीमारियां होती हैं वो उस मूंगा में आ जाती है। यही मूंगा कोई दूसरा जब पहन लेता है तो वह बीमारी फिर उसके शरीर में फैल जाती है। इसलिए आप कदापि मूंगा को, किसी के दिए हुए मूंगा को ना धारण करें। नहीं धारण करेंगे चलेगा, लेकिन आप किसी का पहना हुआ मूंगा भूल कर भी मत पहनिए, भले ही वो आपके परिवार के किसी व्यक्ति का ही क्यों ना हो। मूंगा धारण करने से आपके चेहरे की लालिमा बढ़ जाएगी, शरीर में गर्म खून निकलेगा और हर तरह से आपके मनोबल में वृद्धि होगी। मूंगा धारण करने से आपको लाभ ही लाभ है।
हाँ, ज्योतिष की सलाह लेना बहुत अनिवार्य है, तभी आप कोई रत्न धारण कीजिए। अगर मंगल दोष है तो मूंगा तिकोना लीजिए, और अगर मंगल दोष नहीं है तो आप मूंगे कैप्सूल आकार का मूंगा धारण कीजिए। हाँ, ये कम से कम सात से नौ रत्ती का होना ज़रूरी है। जैसे कि उम्र के अनुसार ये 36 वर्ष में अपना कार्य चालू कर देता है, इसलिए बहुत अधिक भी ना पहने, लेकिन फिर भी सात रत्ती से कम होना उसका फल में कमी लाता है। मुझे आशा है आप लोगों को ये कार्यक्रम ज़रूर पसंद आया होगा। आगे भी हम आप लोगों को अन्य रत्नों के बारे में भी जानकारी देते रहेंगे। नमस्कार।